दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 2000 में रिलीज हुई चार बड़ी फिल्मों के बारे में। इन फिल्मों के Box Office collection के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, साथ ही साथ Budget के बारे में भी हम बात करेंगे। तो बस आप इस वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं हम बुलंदी फिल्म की। तो दोस्तों 7 जनवरी 2000 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। फिल्म में हमें नजर आए थे रजनीकांत, अनिल कपूर, रेखा, रवीना टंडन और शक्ति कपूर। फिल्म को डायरेक्ट किया था टी रामाराव ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को योगेश आनंद ने। और तकरीबन 7 करोड़ रुपए के Budget में बनी थी ये फिल्म। Box Office India पर इस फिल्म ने सिर्फ 4 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 9 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक ड्रामा फैमिली एक्शन फिल्म थी और फिल्म Box Office पर फ्लॉप साबित हुई थी। चलिए अब बात करते हैं सुनील शेट्टी की Aaghaaz फिल्म के बारे में। यह फिल्म 6 अक्टूबर साल 2000 में रिलीज हुई थी। सुनील शेट्टी, नम्रता शिरोडकर, सुष्मिता सेन और अनुपम खेर इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था योगेश ईश्वर ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को डी रामानायडू ने। और तकरीबन 5 करोड़ रुपए के Budget में बनी इस फिल्म ने Box Office India पर सिर्फ 5 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 9 करोड़ रुपए कमाए थे। और ये एक ड्रामा एक्शन फिल्म थी और फिल्म Box Office पर फ्लॉप साबित हुई थी। चलिए दोस्तों अब अगर बात करें Khiladi 420 फिल्म की, तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 29 दिसंबर साल 2000 में। Akshay Kumar, Mahima Chaudhry और सुधांशु पांडे इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था नीरज वोरा ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को केशुराम सेन ने। और तकरीबन 8 करोड़ रुपए के Budget में बनी इस फिल्म ने Box Office India पर 6 करोड़ रुपए की कमाई की थी और पूरे वर्ल्ड में 10 करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म Box Office पर फ्लॉप साबित हुई थी। अब दोस्तों अगर बात करें Sanjay dutt की फिल्म कुरुक्षेत्र के बारे में, तो 10 नवंबर 2000 को रिलीज हुई थी यह फिल्म। Sanjay dutt, Mahima Chaudhry और Om puri इस फिल्म में अहम किरदारों में थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था महेश मांजरेकर ने और प्रोड्यूस किया था इस फिल्म को प्रवीण शाह ने। और तकरीबन 9 करोड़ रुपए के Budget में बनी इस फिल्म ने Box Office India पर 11 करोड़ रुपए कमाए थे और पूरे वर्ल्ड में 20 करोड़ रुपए कमाए थे और यह फिल्म Box Office पर एवरेज साबित हुई थी। तो दोस्तों साल 2000 में रिलीज हुई ये चारों ही फिल्में हमें जब आज हम इन फिल्मों को देखते हैं तो काफ़ी पसंद आती है, लेकिन सिनेमाघरों में दर्शकों ने इन फिल्मों को बिल्कुल भी पसंद नहीं किया था और ये सभी फिल्में Box Office पर फ्लॉप रही थी। कुरुक्षेत्र एवरेज रही थी। तो दोस्तों आपको इन चारों फिल्मों में कौन सी फिल्म सबसे ज्यादा पसंद, कमेंट में जरूर बताइएगा।